हम सब नित्य आत्मन हैं, आत्मा हैं, ब्रह्मस्वरूप हैं, सच्चिद आनंद स्वरूप हैं। हम का मतलब शरीर को नहीं कह रहे हैं, बल्कि मन को नहीं कह रहे हैं, इंद्रियों को नहीं कह रहे हैं। इनके आधार पर जो है, तीनों शरीर और पंचकोश के आधार पर है, उसको कहा गया है कि हम आत्मस्वरूप हैं। लेकिन अज्ञान के कारण में, जैसे कि सूरज के आगे एक छोटा सा काला बादल आ जाता ना तो भ्रम हो जाता कि सूरज का अस्तित्व ही नहीं है। तो ऐसे ही अज्ञान रूपी बादल के कारण में हम सब अपने आप को शरीर मान बैठे हैं। एक कल्पित भावना के माध्यम से हम समझते हैं कि हमारा जन्म होता है, हमारी मृत्यु होती है और संसार के भोगों से ही हमें सुख की प्राप्ति होती है और शरीर से ही हम केवल, शरीर में ही केवल हम सीमित हो गए हैं। शरीर की मृत्यु हो जाएगी तो हम, हमारी मृत्यु हो जाएगी और शरीर का जन्म हो जाएगा तो हमारा जन्म हो जाएगा। ये कल्पित भावना है, ये अज्ञान है। अज्ञान के हटते ही क्या होता है कि वो अपने निज स्वरूप में स्थित हो जाता है। अज्ञान का हटना, ये जो भ्रम है, इस भ्रम का हटना ही आत्मज्ञान की परिभाषा है। अर्थात कि आत्मज्ञान हो जाना नई उपलब्धि नहीं है। संसार के जो भोगों की उपलब्धि है वो नई उपलब्धियाँ हैं, वो Becoming है। और नई जो अपने स्वरूप में स्थित हो जाना उसे कहते हैं बीइंग, जो पहले से था, नित्य था। सूरज का जो बिंब है उसको भ्रम हो गया है कि मैं घड़ा हो गया, मैं घड़े में हूँ, इस पानी पर, प, प, इस पानी पर मैं मैं निर्भर हूँ। लेकिन जैसे ही उसे ये भान हो जाएगा, ये ज्ञात हो जाएगा, ये भ्रम हट जाएगा, ये अज्ञान मिट जाएगा कि मैं तो सूरज हूँ, तो उसे कहते हैं बीइंग। वो अपने सूरज में स्थित हो चुका है, वो पहले से ही है, नई उपलब्धि नहीं है। और ये ही महान उपलब्धि है, श्रेष्ठ उपलब्धि है। लेकिन अन्य उपलब्धियाँ जो हैं वो केवल इसके सामने तुच्छ हैं। कैसे हैं? जैसे कि स्वप्न में कोई व्यक्ति देख रहा है कि मैं अरबोपति हो चुका हूँ, अरबों की संपत्ति मिल चुकी है, मेरे सामने कोई बाधा नहीं है, और स्वप्न में वो बड़ा प्रसन्न होता है और जो भी स्वप्न में उसकी जो कल्पना है वो सत्य भी होती है। लोग उसके आगे मान मान देते हैं, उसको सम्मान देते हैं, उसको पद देते हैं, प्रतिष्ठा दे देते हैं, चमचागिरी करते हैं अगर कहें तो, उसे वहाँ कोई कमी नहीं है। लेकिन जैसे ही सपना टूटा तो सपना टूटा तो जो उसमें जो अरबों का जो उसका खजाना था, जो अरबोंपति बन गया था, उससे वो अपने एक रुपये का भोजन भी अपने पेट को भरने के लिए नहीं ले नहीं ले दे सकता है, भूखा ही रहेगा।
एक रुपए का पानी का गिलास नहीं पी सकता है वो वो प्यासा ही रहेगा। तात्पर्य है कि जो संसार के जो भोग पदार्थ इत्यादि हैं, इनसे आत्मज्ञान नहीं पाया जा सकता, परम उपलब्धि नहीं पाई जा सकती, अपने स्वरूप में स्थित नहीं हुआ जा सकता है। लेकिन जग जाने पर ये सब भ्रम हट जाता है, मिट जाता है। तो ऐसे ही जो आत्मस्वरूप में स्थित हो जाने पर फिर जो संसार की जो जागृत अवस्था में जो उपलब्धियाँ हैं वो सब नश्वर हो जाती हैं। धीरे धीरे जैसे जैसे आत्मज्ञान की ओर साधक बढ़ता है, भक्त बढ़ता है, तो उसको फिर ये जो परिवार है, ये जो धन है, ये संपत्ति है, ये पद है, बड़े बड़े प्रतिष्ठा इत्यादि है, इनका कोई उसका लिख उसके सामने कोई महत्व नहीं रह जाता है, महत्वहीन हो जाते हैं ये। व्यावहारिक जीवन में तो ठीक है, व्यावहारिक जीवन में उसको लाने के लिए उसको प्रयोग करना ठीक है, लेकिन वो उसको केवल केवल एक कल्पित मानता है, स्वप्नवत मानता है उसको भी। उसमें वो रचता पचता डूबता नहीं है, एक लीला के समान में चलता है उसमें वो।